नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन है ये भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन आने वाली जो भारतीय सेना का हेडक्वार्टर है साउथ कमांड का, जो कि पूना में स्थित है, उसके द्वारा ये वैकेंसीज का एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और ये जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस है ये ऑफिशियली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 30 अप्रैल से लेकर 6 मई 2022 का जो ऑफिशियली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ है उसमें ये पब्लिश हो चुका है, जैसे कि आप अपनी वीडियो स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। इस भर्ती के लिए आपको कौन कौन सी पोस्ट हैं वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त हो पाएगी और किस प्रकार से आपने अपना एप्लीकेशन फार्म जमा कराना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपने जमा करवाने होंगे, वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। सबसे पहले पैराग्राफ में बताया गया है कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं वो डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपने सेल्फ अटेस्टेड करके आपने लगाने हैं और भेजने किसको हैं, Presiding officer B O O five headquarter southern command Poona के एड्रेस पर आपको भेजने होंगे 45 दिनों के भीतर। यानी कि इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है 30 अप्रैल 2022 के बाद 45 दिन आपको अप्लाई करने के लिए मिले हैं, यानी कि 14 जून 2022 से पहले पहले आपने अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म जमा करवाना होगा। और कौन कौन से पद हैं वो आपको टेबुलेटर फॉर्म में अब आपको वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहे होंगे। सफाई वाली का जो पोस्ट है वो 46 वैकेंसीज हैं सफाई वाली के पद के लिए। सफाई वाली ये अपने आप में ही नाम से पता चल रहा है कि इस पद के लिए केवल और केवल फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट जो हैं वो अप्लाई करने के लिए किसी भी स्टेट के कैंडिडेट हों वो अप्लाई कर सकते हैं। भारतवर्ष के किसी भी स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इन सभी पदों के लिए। सफाई वाली में 46 वैकेंसी हैं, जिसमें से जनरल श्रेणी के लिए 20 हैं, एससी के लिए 9, एसटी के लिए 3, ओबीसी के लिए 7, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 7 वैकेंसी है और सफाई वाला की एक वैकेंसी है। ये मेल के लिए वैकेंसी है। पहली वैकेंसी फीमेल के लिए और दूसरी वैकेंसी है मेल कैंडिडेट्स के लिए। दोनों के लिए ज़रूरी योग्यता की बात करें तो 10वीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होगी तो आप सफाई वाली या सफाई वाला के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सफाई वाली के लिए केवल फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं और सफाई वाला के लिए मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 3 के ऊपर ड्राइवर साधारण ग्रेड की 2 वैकेंसी है, जिसमें से जनरल श्रेणी के लिए एक है और ओबीसी श्रेणी के लिए एक वैकेंसी है और एक्स सर्विसमैन कोटे की भी एक वैकेंसी है। इन दो वैकेंसीज में लेवल 2 की वैकेंसी 18 से 25 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे ड्राइवर के लिए। ड्राइवर के लिए जो जरूरी योग्यता है 10वीं कक्षा के साथ साथ आपके पास जो सिविल ड्राइविंग लाइसेंस है, हैवी व्हीकल चलाने का आपके पास लाइसेंस होना चाहिए और कम से कम आपको 2 वर्ष का अनुभव होगा ड्राइविंग में, तो आप ड्राइवर साधारण ग्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार LDC के 9 पद हैं, 9 पदों में से 6 जनरल श्रेणी के लिए हैं, एक एससी के लिए और ओबीसी के लिए एक, ईडब्ल्यूएस के लिए एक, एक्स सर्विसमैन कोटे की 4 वैकेंसीज का विवरण इस एडवर्टाइजमेंट में दिया गया है। LDC की जो पोस्ट है वो लेवल 2 की है और LDC के लिए 18 से 25 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। LDC के लिए जो जरूरी योग्यता है वो 12वीं कक्षा के साथ साथ आपको इंग्लिश टाइपिंग में पैंतीस शब्द प्रति मिनट आपकी कंप्यूटर टाइपिंग में स्पीड होनी चाहिए, तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे LDC के पद के लिए। एक बार फिर नोट कर लें, सफाई वाला की छियालीस, सफाई वाली के लिए छियालीस वैकेंसी है, सफाई वाला के लिए एक वैकेंसी है और ड्राइवर साधारण ग्रेड के लिए दो वैकेंसी है, LDC के लिए नौ वैकेंसी है। हेडक्वार्टर साउथ कमांड जो पूना में स्थित है उसने अट्ठावन पदों के लिए ये वैकेंसीज का नोटिफिकेशन जारी किया था। और ये जो ऑफिशियली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 30 अप्रैल से लेकर 6 अप्रैल 2022 के एम्प्लॉयमेंट नोटिस में पब्लिश हो चुका है। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें। अब आगे बात करते हैं इस भर्ती की क्लोजिंग डेट की। क्लोजिंग डेट आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस में पॉइंट नंबर ए के ऊपर आपको सबसे ऊपर दिखाई पड़ रही होगी। 45 दिन आपको अप्लाई करने के लिए मिले हैं। 45 दिन आपको 14 जून 2022 से पहले पहले आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म भरना होगा। ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म जो है आपको इससे अगली वीडियो में बताया जाएगा कि किस प्रकार से आपने अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म भरना है और उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक से आप एप्लीकेशन फार्म को डाउनलोड करके प्रिंट आउट लेकर उसको अप्लाई कर सकते हैं। फार्म के साथ आपको तमाम दस्तावेज लगाने होंगे। तमाम दस्तावेजों में दसवीं बारहवीं जो भी आपकी क्वालिफिकेशन से संबंधित दस्तावेज हैं, रिजर्वेशन से संबंधित आपके दस्तावेज होंगे। उसके अलावा आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा, यानी कि आप किस राज्य के स्थायी निवासी हैं उस राज्य का आपका स्थायी निवास का प्रमाण पत्र आपका साथ लगेगा। ईडब्ल्यूएस की पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको ईडब्ल्यूएस की पोस्ट के लिए ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी लगवाना अनिवार्य होगा और तीन फोटोग्राफ आपके लगेंगे। उसके अलावा आपको जो सबसे महत्वपूर्ण काम है वो है एप्लीकेशन फ़ीस। एप्लीकेशन फ़ीस आपको कितने रुपए आपने पे करनी है वो सारी जानकारी आप इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर एच पर आपको दिखाई पड़ रही होगी। एच के ऊपर आप देख सकते हैं सभी कैंडिडेट्स को एक इंस्ट्रक्शन दी गई है। इस इंस्ट्रक्शन के मुताबिक आपको एक एप्लीकेशन फार्म के साथ एक स्वयं का पता लिखकर एक लिफाफा आपने लगाना है और उसके साथ आपको सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करने होंगे। सौ रुपये आप फ़ीस जो है वो आप इंडियन पोस्टल ऑर्डर के माध्यम से पे कर सकते हैं और इंडियन पोस्टल ऑर्डर आपको commandant command hospital SC Pune की फेवर में बनवाना होगा। और इसके अलावा आपको दो रिसेंट पासपोर्ट आकार साइज़ की जो फ़ोटोग्राफ्स हैं वो एप्लीकेशन के ऊपर पेस्ट करनी है और दो एडिशनल में आपने अटैच करनी है। अब बात करते हैं कि आपने एप्लीकेशन फार्म कहाँ भेजना है, किस पते पर आपने एप्लीकेशन फार्म भेजना होगा। एप्लीकेशन फार्म भेजने का जो पता है इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर क्यू के ऊपर आपको दिखाई पड़ रहा होगा। एप्लीकेशन जो है वो आपकी जो है रजिस्टर्ड पोस्ट या Speed Post या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से ही आप अपना एप्लीकेशन फार्म भेज पाएंगे। एप्लीकेशन फार्म आपने जो भेजने का पता है वो एक बार आप नोट कर लें और वही पता आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप नोट कर पाएंगे। Presiding officer, board of officer five, headquarter southern command, Care of Command Hospital, Southern Command, Pune Cantonment, Wanwadi, pin code है चार एक एक जीरो चार जीरो, Maharashtra. इस पते पर आपने अपना एप्लीकेशन फार्म Speed Post या Registered डाक के माध्यम से भेजना होगा। इस भर्ती के लिए आपने एप्लीकेशन फार्म जो है वो आपको इसे नेक्स्ट वीडियो में बता दिया जाएगा कि, कि आपने किस प्रकार से अपना एप्लीकेशन फार्म भेजना है। एप्लीकेशन फार्म भेजने के बाद जब आपकी जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाएगी, उसके लिए इस भर्ती के लिए एक रिटर्न एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। रिटर्न एग्जामिनेशन 150 अंकों का होगा और 150 क्वेश्चन ही आपको दिए जाएंगे। इन 150 क्वेश्चन हल करने के लिए आपको दो वर्ष सॉरी दो घंटे का समय भी दिया जाएगा। एग्जामिनेशन आपका रिटर्न एग्जामिनेशन में आपको general intelligence reasoning, general awareness, general English और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आपसे एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। कुल मिलाकर 150 अंकों का आपका एक रिटर्न एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा और इस रिटर्न एग्जामिनेशन की जो मेरिट होगी उसी के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। रिटर्न एग्जामिनेशन जो है आपका दो भाषाओं में, दोनों भाषाओं में आपको दिया जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। आप जिस भी भाषा में टेस्ट एक्सेप्ट करना चाहेंगे, जिस भी भाषा में आप टेस्ट देना चाहेंगे, उस भाषा में आप अपना टेस्ट दे सकते हैं। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।